नमस्कार भारत के पहले मुबाल न्यूस चैनल मेटो टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामिका इस खास न्यूस बुलिटन में खबरों का सलसला शुरू करने से पहले एक नज़र डालते हैं आज की हेडलाइन्स पर दलिदू पर हो रहे अत्या चारों पर आज लोग सभा में होगी चर्चा विपक्षने की सरकार को खेंडने की तैयारी पीम नरेंदर मोधी से भी बयान देने की मांग की नीजी कमपनियों में काम करने वाली महीलाओं को मिल सकती है रहत 12 हफते की जगा 26 हफते की मिल सकेगी मेटर लिटिली अज संसद में पेश हो सकता है ये बिल कश्मीर के मुद्दे पर सरकार ने 12 अगस्त को बुलाई सर्वदलिय बैठक घाटी में हो रही हिंसा का पाकिस्तान पर आयोजित बताया पाकिस्तान के साथ पोख पर बात करने को तैयार है भारत हिंगोनिया गोशाला में गायों के मरने के मामली में राज्य सरकार को लगी फतकार राज़सान हाई कोर्ट ने मांगी मामले की विस्तरित रिपोर्ट आज मुख्य मंतरी वसंद्रा राजे हिंगोनिया गोशाला का करेंगे मुआयना और बिहार के विकास दर में आई जबरदस्त किरावर केंद्रिया सांख्य की विभाग ने किया दावा जेरी ने विभाग के दावे को जटलाया पूरे मामले का परदापाश करने का किया एलान लोग सभा में देश के अलग-अलग हिस्सों में दलेतों पर हो रहे अत्याचारों पर आज चर्चा होगी पिछले दिनों उना समेथ कई ऐसी घटनाएं सामने आई हैं जहां दलेतों के साथ भेधभाव और कूरता की गई इन घटनाओं को लेकर विपक्ष लगाता सरकार पर हमले कर रहा है BSP नेता मायवती की ओर से कई बार इन घटनाओं को संसद में उठाया गया है और उन्होंने PM नरेंद्र मोधी से बयान देने की भी मांग की थी मायवती के अलावा कई दूसरे दलों के नेताओं ने भी इन घटनाओं को PM से जवाब वांगा था संसद्यकार मंतरी अनंत कुमा ने कल कहा था कि केंद सरकार को चर्चा कराने में कोई हिचके चाखट नहीं है और वो सदन में इसके लिए तयार है विपक्ष के बार बार दबाव के चलते कश्मीर के हालात पर कल राज्यसभा में चर्चा हुई चर्चा के दौरान गरिह मंतरी राजनाथ संग ने कहा कि घाटी में जो भी चल रहा है वे पाकिस्तान प्रयावजित है लेकिन हम पाकिस्तान से अब कश्मीर पर नहीं बलकि पाक अधिकरित कश्मीर पर ही बात करेंगे राजनाथ संग ने राज्यसभा में चर्चा के बात कहा कि कश्मीर मुद्दे पर सरकार ने 12 अगस्त को सभी पांटियों की बैठक बुलाई है इसलिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी भी रहेंगे राजनाथ संग ने साफ किया कि कश्मीर में लगातार कर्फ्यू नहीं लगाया गया है हाला कि अभी हालात सामन्य नहीं हैं वहाँ पर मगर सरकार पूरी कोशिश कर रही है कि स्थिती जल्दी ठीक हो उधर राजसभा में विपक्ष्ट के नेता गुलाम नभी आजाद ने पीए मोधी पर सीधा हमला करते हुए कहा कि प्रधान मंत्री संसद में बोलने की बजाए गंभीर मुद्दो पर सदन के बाहर बोलना पसंद करते हैं पिछले महीने जम्मु कश्मीर से गिरफतार किये गए आतंकी बहादूर अली को लेकर राष्टे जांच एजनसी ने कई खुला से की हैं एनाईये ने कल बहादूर अली के काबल नामे का वीडियो दिखाते हुए प्रेस कॉन्फरिंस किया जांच एजनसी ने बताया कि आतंकी बहादूर अली को जमात उद्दावा ने रिक्रूट किया था बाद में लशकर तईबा को सौब दिया गया बहादूर अली ने लशकर द्वारा दी जाने वाली तीनों ट्रेनिंग ली है लशकर ने उसे ट्रेंट करके जमु कश्मीर में घूस पेट करने और स्थानिय लोगों के बीच घुल मिलकर तनाव उत्पर्ण करने के लिए कहा था बता दे कि पाकिस्तानी आतंकी बहादूर अली को 25 जुलाई को एक 47 राइफल ग्रेनेट और लांचर के साथ गिरिफतार किया गया था NIA ने बताया कि बहादूर अली के पास से मिलक कोड से बता चलता है कि उसे बहुत हाइट ट्रेड लोगों ने ट्रेनिंग दी थी केंद्र काबिनेट ने मेटरनिटी बेनफिट आक्ट 1961 में बदलाव को अपनी मनजूरी दे दी है अगर ये बिल संसद में पास हो जाता है तो नीजी कमपनियों में काम करने वाली महीला को भी 12 हफ़ते की जगा 26 हफ़ते की मिटरनिटी लीव मिल सकेगी सरकारी करमचारियों को ये सुविदा पहले से ही मिल रही है नए बिल में ये भी प्रस्ताव है कि जो महीला किसी बच्चे को गोद लेती है तो उसे 12 हफ़ते की छुटी दी जाएगी साथ 50 से ज़्याद करमचारियों वाले दफ्तर को बच्चों की देखभाल के लिए अपने यहां एक क्रेंच भी बनाना होगा बिलको आज संसद में पेश किया जा सकता है कैबिनिट ने इसके साथ ही कारखाना अधिनियम में संशोधनों को भी मंचूरी दे दी जिसे संसद के चल रहे मौनसून सत्र में पहले ही पेश किया जा चका है हिंगोनिया गोशाला में गायों के मरने के मामले में राजस्थान हाई कोट में कल लगातार आठ घंटे तक सनवाई हुई मामले के सनवाई में गायों के मरने को हाई कोट ने गंभीरता से लेते हुए टिपनी करते हुए कहा कि ये जगा गोशाला की जगा वद्शाला बंदी जा रही है इस बीच राजस्तान की मुख्यमंत रिवसंत्रा राजे आज गोशाला का दौरा करेंगी हाई कोट ने ये भी कहा कि धर्म से कानून निकला है ना कि कानून से धर्म निकला है गुपाशुत्मी भारत में ही मनाई जाती है इसलिए गायों की सेवा करनी चाहिए कोट ने इस बीच एंटी करप्शन भियोरो के ADG को कोट में बुला कर कहा कि यहां सारे अधिकारी भ्रष्ट लगे हैं इनके जाच कर रिपोर्ट दीजे मामले की अगली सुनवाई 17 अगस्त को होगी हाई कोट में SOG ने अपनी अंतरिम जाच रिपोर्ट सौपी जिसमें लापरवाई की वज़ा से दल दल में फसकर भूकी प्यासी गायों के मरने की वज़ा बताई गई केंद्रे सांखे के विभाग द्वारा जारी के विकासदर के आंकडों के मताबिक बिहार के विकासदर में इस साल भारी गिरावट देखने को मिल रही है ताजा आंकडे से बिहार में राजमीती भी तेज हो गई है जेडियो इससे फरजी आंक्रे बता रहा है तो विपक्ष सरकार को नीतियों को इसके लिए जिमिदार बता रहा है हाला कि ये अभी फाइनल आक्रा नहीं है पिछले कई सालों से CSO द्वारा जौरी विकासदर के आक्रों में बिहार अवल दर्ज पर था लेकिन पिछले वर्ष बिहार के विकासदर में गिरावटाई है CSO द्वारा जौरी प्रारंभिक आक्रों पर जेडियों के प्रवक्ता नीरज कुमार ने विकासदर को पूरी तरह से फरजी बताते हुए कहा कि जो आक्रे जारी किये गए हैं उसका भी सरकार अवलोकन करा रही है उन्होंने कहा कि जारी आक्रे में कृष्षी के विकास की कोई चर्चा ही नहीं है उन्होंने कहा कि केंद्र दुआरा किये जा रहे फरजीवाडे को सरकार वास्तविक आकड़ों को संग्रह करने के बाद उजागर करेगी महंगाई की मार से परिशान 20 संसदों के एक प्रतिनिधी मंदल निकल प्रधान मंति नरेंद्र मोधी से मुलाकात की सभी सांसद निधी की राशी को बढ़ाने के मुद्दे पर पीम से मिलने पहुँचे थे इस वरान खुद सांसदों ने मोधी से सांसदों का वेतन बढ़ाने की भी मांग रखी तब लगे हाथ पीम ने सांसदों को सलहा दी कि वे अपने खर्चों में कम इलाए सांसदों ने पिये मोदी को सांसर निधी को 5 कडोर से बढ़ा कर 25 कडोर करने के लिए एक ग्यापन भी सापा जिसमें सभी दलों के लोकसभा और राज्यसभा के 255 सदस्यों के हस्ताक्षर हैं प्रतिनीधी मंदल में शामिल और ग्यापन में हस्तक्षर करने वाले ज्यादतर सानसद बीजेपी के थे पिये मोदी ने समय की नजाखत देखते हुए सानसदों के प्रतिनीधी मंदल से कहा कि सानसर निधी बढ़ हाने पार सरकार जरूर विचार करेगी रेलवे सभी संसदों को एक विशिष्ट पहचान संख्या देगा जिसके माध्यम से वे रेलवे टिकेट बुकिंग करा सकेंगे और इसे एक से अधिक टिकेटों की बुकिंग में किसी तरहा के दुरुपयोग को रुका जा सकेगा ये जानकारी खुद रेल मंत्री सुरेश प्रभू ने दी है प्रभू ने प्रश्णकाल में कहा कि संसद सदस्यों द्वारा उनके नाम से कराई जाने वाली मल्टीपल बुकिंग के कुछ मामलों का पता चला है बेरहाल फरजी तरीके से बुकिंग का कोई मामला दर्ज नहीं किया गया है उन्होंने कहा लोकसभा राजसभा के सभी सदस्य खो एक विशिष्ट पहचान संख्या दी जाएगी जुसके माधियम से वे रेलवे टिकेट बुकिंग करा सकेंगे और इसे एक से अधिक टिकेटों की बुकिंग में किसी तरह के दुरुप्योग को रोका जा सकेगा प्रभू ने कहा कि किसी ने अगर दुरुप्योग करने का प्रयास किया तो सांसद के मोबाइल नंबर पर एक मेसेज जाएगा इससे दुरुपयोग की समस्या समाप्त होगी दुरुपयोग करने वालों पर कारवाई की जाएगी कॉंग्रिस ने उत्र प्रदेश में होने वाले विधान सबा चुनाव के लिए करीब 80 उमीदवारों के नाम तेय कर लिये हैं हाला कि पार्टी अभी इसकी अधिकारे घोशना नहीं करने वाली है और इसके लिए सही समाई का इंतजार कर रही है बताया जाता है कि उमीदवारों के चॉयन मिप्रयांका गांधी वाड्रा ने भी एहम भूमी का निभाई है यूपी के चुनावी दंगल में कॉंग्रिस ने चुनाव प्रचार पर अपना जोर जब लगाया हो लेकिन पार्टी के भीतर चुनावी तैयारिया पहले के मुकाबले तेज पर है सूतरों के मुताबिक पार्टी ने राज्यक की 403 सीटों में से करीब 80 पर उमीदवार तैय कर लिया है हलाकि कोई भी नेता या अधिकारी अभी इस और कुछ भी बोलने से बच रहे हैं पार्टी को डर है कि चुनाव में अभी काफी वक्त है और अभी नामों की घोशना पार्टी के खिलाव बगावट का बिगल फूख सकती है केजरिवाल सरकार ने मुबाइल आप अधारे टैक्सी सर्विस की मनमानी पर लगाम लगाने के लिए पॉलिसी तयार कर ली है दिली सरकार में परिवहन मंत्री सतेंद्र जैन ने बताया कि नई पॉलिसी के मताबिक ओला और उबल जैसे कमपनियों को जीपियस की बजाए मीटर लगाना अनिवार्य होगा सतेंद्र जैन ने कहा कि हाई कोट ने भी कहा है कि एक हद से ज्यादा किराया नहीं ले सकते ब्लास्ट के मास्ट माइंड और मोस्ट वांटड आतंकी हाफिस सईद का यूट्यूब अकाउंट बंद कर दिया गया है यूट्यूब ने इसका अकाउंट को बंद कर दिया है इस पर आतंकी सईद लगातार अपने स्पीच के वीडियो अपलोड करके भारत के खिलाफ जहर उगल रहा था जानकारी के मताबिक यूट्यूब चैनल ने हाफिस के स्पीच के सभी वीडियो के URL को भी ब्लॉक कर दिया है इस वीडियो में भारत के खिलाफ लोगों को भड़काने के लिए इस्तमाल किया जाता था इसे पहले टुटर ने भी हाफिस सईद के अकाउंट को बंद कर दिया था शुराब बंदी पर अकेले पड़ गए हैं बिहार के मुख्यमंतु नितिश कुमार शुराब बंदी को लेकर उठाए कई फैसले विवादत होने के बाद गटबंदन ने भी संयोग से किनारा कर लिया है आजेरी के नेता रगुवंच प्रसाद सिंग ने शुराब बंदी के फैसले पर फिर से विचार करने के लिए कहा है बिहार में शुराब बंदी लागू करके नितिश कुमार हीरो तो बन गए लेकिन शुराब बंदी के लिए उनका सिंगं स्टाइल उनके लिए चोतरफा मुसिबत बन रहा है शराब बंदी को हर हाल में लागू कराने के लिए नितिश ने ऐसे तीन बड़े फैसले लिए जिसको लेकर विरोधी ही नहीं उनके अपने भी उंगली उठा रहे हैं ऐसे में शराब बंदी को लेकर सरकार की मुसीबते बढ़ती जा रही है बिहार में नितिश की जेडियों और लालों की आजजेडी मिलकर सरकार चला रही है मगर आजजेडी के बड़े नेता रगुवंश प्रसाथ सिंग नितिश के पैसलों पर सवाल उठाया है रगुवंश प्रसाद सिंग निनितिश ने शुराब बंदी कानून की खत्म करने को कहा है बार्दिय रिजर्व बैंक के निवर्तमान गवनर अगुराम राजन ने अपने खिलाफ राजनीती आक्षेपो को ओचापन करार दिया है उन्होंने ये भी कहा है कि वे पहले अपने कारे को पूरा करने के लिए कुछ और समय रुकने को लेकर हो सकते थे लेकिन वे दूसरा कारेकाल नहीं लेने के अपने निर्ने से पूरी तरह खुश है राजन का तीन साल का कारेकाल अगले महीने खत्म रहा है उन्होंने जून में ही कह दिया कि वे इस पद पर दूसरा कारेकाल नहीं लेंगे उन्होंने कहा कि सरकार के साथ बाचीत की प्रक्रिया उस मुकाम तक नहीं पहुची थी जहां वो रुकने को लेकर सहमत हो सकते थे हाला कि उन्होंने कहा कि वे सरकार में पुनन्योक्ती या भविश्य में सरकार में कैरियर को लेकर कभी चिंतित नहीं रहे राजन का कारेकाल 4 सतंबर को समाप्थ हो रहा है और उसके बाद उनकी फिर से अध्यान अध्यापन के शेत्र में जाने की योजना है मुंबई पुलिस कठित किड़नी प्रतियारोपन रैकेट मामले में गिरिफतार किये गए लएच हीरनन्दानी अस्पताल के सीई ओ और चार चिकितसकों के एजन्टों और किड़नी दान दाताओं के बीच धन के आदान प्रदान में शामिल होने या नहीं होने समेत मामले के स सब भी पहलों पर जाच कर रही है कल पुलिस ने स्थानी अदालत को ये जान करी दी इस बीच अदालत ने पांचों लोगों को शनिवार तक के लिए पुलिस हिरासत में भेच दिया इन हिराज्जिय स्वास्थे सेवा विभाग की निदेशक की रिपोर्ट के आधार परमा का भी कोई आदान प्रदान हुआ है या नहीं हिमाजल प्रदेश के मुख्य मंत्री वीर भद्र सिंग निदली हाई कोट में उस आदेश को चुनाती दी है जिसमें प्रवर्त निदेशाले को धन शोधन के एक मामले में उनके परिसर से जब्द दस्तावेजों को अपने प पतियों पर भी गौर किया सिंग ने अपने संशूध हित आवेदन में कहा कि जब्द सामगरी अपने पास रखने के लिए एक प्राधिकार के सामने एडी की याचिका पर जवाब धायर करने का उन्हें मौका देने से पहले दस्तावेज रखने की अनुमती दे दी गई अपनी मुख्या याचिका में सिंग ने उनके परिसरों पर चापेमारी और बरामदगी के कारण पूछे थे भारत और वेस्ट इंडीज के बीच और मैचों की टेस्ट सीरीज का तीसरा टेस्ट सेंट लूसियां में खेला जा रहा है भारत की पहली पारी में बनाए 353 रनों की जवाब में खेलने उतरी केरिबियाई टीम ने सधी हुई शुरुवात की और दिन का खेल खत्म होने तक टीम ने एक विकेट के नुकसान पर 107 रन बना लिये हैं वेसंडीज की तरफ से ब्रेट फेट 53 रन और ब्रेवो 18 रन बना कर पिच पर जमे हुए हैं वही टीम का एक मातर विकेट जॉनसन के रूप में गिरा जिन्हें 23 रन के नीजी स्कोर पर राखुल ने रन आउट कर दिया केरिबी आई टीम अब ही 246 रनों से पीछे चल रही है इसे पहले भारतिय टीम ने अश्विन और साहा की शतकीय पारियक की बदालत पहली पारी में 353 रन बनाए एक वक्त में हैज 126 रनों पर ही 5 विकेट खोचुकी भारतिय टीम को इन दोनों खिलाडियों ने मिलकर मजबूती दी इस न्यूज बॉलिटन में फलहाल इतना ही ताजा तरीन खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए मेट्रो टीवी से नमस्कार